श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं कि चैत्र नवरात्रि चल रहे हैं। साथ ही में आज दोस्तों विनायक चतुर्थी है, मतलब गणेश जी का दिन है और कई सारे माताएं बहनें जो हैं इस दिन का व्रत भी करती हैं। और वैसे चैत्र नवरात्रि के व्रत तो चल ही रहे हैं, तो कई सारी महिलाएँ जो हैं विनायक चतुर्थी का भी व्रत करती हैं। इस व्रत को करने से भगवान गणेश जी का आशीर्वाद हमें मिलता है, साथ ही में चंद्रदेव जी का आशीर्वाद भी हमें मिलता है और भगवान भोलेनाथ का भी आशीर्वाद हमें मिलता है। दोस्तों, इस विनायक चतुर्थी को आप एक ऐसा उपाय कर सकते हैं जिस उपाय को करने से आपकी अगर कोई मनोकामना है उस मनोकामना के लिए भी आप इस उपाय कर सकते हैं। अगर आप अपने घर में मतलब सुख शांति चाहते हैं, सुख समृद्धि चाहते हैं, धन धान्य की कभी कमी नहीं होने देना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आप इस उपाय को कर सकते हैं। ठीक है, सभी कामों के लिए आप इस उपाय कर सकते हैं, पर उपाय करते समय आपको पूरी श्रद्धा, पूरा विश्वास, पूरा मन आपके साथ होना चाहिए, तभी आप इस उपाय को कीजिए। तो आपको करना क्या है, ध्यान से सुनिए। यह उपाय आपको विनायक चतुर्थी के दिन ही करना है, इसके अलावा और किसी दिन नहीं करना है। साथ ही में दोस्तों, आप इस उपाय को सुबह के समय भी कर सकते हैं, शाम के समय, प्रदोष काल में भी कर सकते हैं। ठीक है, आपको करना क्या है, ध्यान से सुनिए। सबसे पहले आपको नौ शमी पत्र ढूंढ कर लाना है, तोड़ कर लाना है, कहीं से भी लाना है, पर आपको नौ शमी पत्र लाना है। ठीक है, नौ शमी पत्र लाने के बाद एक घी का दीपक आपको तैयार करना है। कैसा करना है, आटे का दीपक बनाना है। आटे का दीपक बनाने के बाद उसमें गोल बाती डालना है, गोल बाती के बाद उसमें घी डाल देना है। ठीक है, यह ऐसा दीपक आपको बनाकर तैयार कर कर ले जाना है। ठीक है, ठीक है, गोल बाती का घी का दीपक आपको बनाकर तैयार कर कर ले जाना है। ठीक है, जलाकर नहीं ले जाना है, जलाना हमें मंदिर में ही है ना। तो आपको बस नौ शमी पत्र और ये घी का दीपक तैयार कर कर कहाँ जाना है, शिव जी के मंदिर में जाना है। ठीक है, शिव जी के मंदिर पहुंचिए, शिव जी के मंदिर के अंदर प्रवेश कीजिए और शिवलिंग के सामने जाकर खड़े हो जाइए। ठीक है, शिव जी के सामने जाकर खड़े हो जाने के बाद सबसे पहले आपको अपने नौ शमी पत्र में से पांच शमी पत्र निकालने हैं। पांच शमी पत्र निकालने के बाद अब इन पांच शमी पत्रों आपको, आपको क्या करना है, जो शिवलिंग के ऊपर जो गणेश जी का स्थान होता है, गणेश जी का स्थान कहाँ होता है, शिवलिंग के जो ऊपर मतलब जलाधारी के ऊपर जो शिवलिंग रखी हुई होती है, जो जलाधारी होती है, उस जलाधारी का जो सीधा भाग होता है जहाँ से जल बहता हुआ जाता है, उस हिस्से का जो है सीधा भाग जो होता है ना जलाधारी के ऊपर, वो गणेश जी का स्थान होता है। ज़्यादा जानकारी के लिए आप लोग नेट पर सर्च कर सकते हैं, आप वहाँ से भी देख सकते हैं। ठीक है, तो आपको जो है शिवलिंग के ऊपर जो गणेश जी का स्थान होता है, उस गणेश जी के स्थान पर पांच शमी पत्र समर्पित करना है। पांच शमी पत्र समर्पित करने के बाद तीन शमी पत्र और निकालना है, जो कि आपको शिव जी के शिवलिंग के ऊपर समर्पित करना है। ठीक है, अभी आपने जो है जलाधारी पर जो गणेश जी का स्थान होता है वहाँ पर पांच शमी पत्र समर्पित किए, अब आपको शिवलिंग के ऊपर तीन शमी पत्र समर्पित करना है। ठीक है, अब आपको शिव जी का जो प्रांगण रहेगा वहाँ से बाहर जाना है। ठीक है, बाहर नहीं जाना है। सबसे पहले जब आप लोग जा रहे हो तो अपना उल्टा हाथ देख लो कौन सा है, आपको करना है उस उल्टे हाथ की जो चौखट पड़ रही है उस समय। ठीक है, आप जब मंदिर से बाहर जा रहे हो, शिव जी के प्रांगण से बाहर जा रहे हो, तो उस आपका जो उल्टा हाथ पड़ रहा हो उसी हाथ की चौखट पर आपको जो है एक शमी पत्र समर्पित कर देना है। ठीक है, शमी पत्र समर्पित करने के बाद उसी शमी पत्र के साइड में आप जो घी का दीपक तैयार कर कर ले गए हैं उसे वहाँ पर जला देना है। ठीक है, श्री मयूर ध्वज गणेश जी का नाम लेते हुए या मोर ध्वज गणेश जी का नाम लेते हुए उस दिया को वहाँ पर जला देना है, ठीक है। और अगर आप किसी मनोकामना के साथ में इस उपाय कर रहे हैं तो वहाँ पर यह उपाय करने के बाद आपको भगवान से विनती करके अपनी मनोकामना वहाँ पर बोल देनी है। यहाँ पर यह उपाय पूरा हो जाता है। इस उपाय को करने के बाद आपके घर में सुख समृद्धि, धन धान्य कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होगी। और अगर आप किसी किसी मनोकामना के लिए कर रहे हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। आज विनायक चतुर्थी है, बहुत ही अच्छा दिन है, तो करके ज़रूर देखिएगा इस उपाय। कोई भी समस्या आती कमेंट करके पूछ सकते हैं। ओम नमः शिवाय, जय भोले बाबा, श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।